राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह, बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज हम कार्तिक मास के महात्म्य का 33वाँ अध्याय सुनेंगे। अब तक हमने 32 अध्याय सुने हैं। आशा करती हूँ आपको सभी अध्याय अच्छे लग रहे होंगे। अगर आपको ये अध्याय अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी कार्तिक मास के महात्म्य को सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त हो। और हमेशा की तरह आपसे एक करुण रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा आगे आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद। आइए अब हम कार्तिक मास के इस अध्याय में कौन सी कथा को सुनेंगे वह विस्तार से जानते हैं। कार्तिक मास के इस अध्याय में हम 33वाँ अध्याय सुनेंगे, साथ ही कार्तिक मास के व्रतों की उद्यापन विधि सुनेंगे और साथ ही कार्तिक मास के स्नान की एक पौराणिक कथा भी सुनेंगे। राजा पृथु नारद मुनि से पूछने लगे कि हे देवऋषि, कार्तिक के व्रत के उद्यापन की क्या विधि है? कृपया करके आप हमें विस्तार से सुनाइए, क्योंकि आप तो सर्वज्ञ हैं। आपके सानिध्य में ही हमें कार्तिक मास का संपूर्ण फल प्राप्त होगा। तब नारद मुनि राजा पृथु से कहने लगे कि हे राजन, कार्तिक के व्रत के उद्यापन की विधि तुम ध्यान से सुनो। कार्तिक शुक्ल चतुर्दशी को व्रत की संपूर्णता के लिए कार्तिक मास के स्नान और व्रत का उद्यापन करना चाहिए। घर के पूजा स्थान को गाय के गोबर और पीली मिट्टी से लीपना चाहिए। तुलसी के ऊपर मंडप बनावें। द्वारों में मिट्टी के चारों द्वारपाल बनावें, जिनका नाम सुशील, पुण्यशील, जय और विजय रखें। तुलसी के पास ही मनोहर सर्वतोभद्र बनावें। उसके पास पंच रत्न युक्त कलश रखें। फिर स्वस्ति वाचन करके गणेश आदि देवताओं का पूजन करें। शंख, चक्र, गदा धारण किए हुए तथा रेशमी वस्त्र पहने लक्ष्मी जी सहित भगवान विष्णु का पूजन करें। द्वारपालों सहित मंडल में इंद्र आदि देवताओं का पूजन करें और भगवान द्वादशी को जागे, त्रयोदशी को देवताओं ने स्तुति करी, चतुर्दशी को देखे गए, पूजे गए, इसलिए चतुर्दशी को पूजन और उद्यापन करना चाहिए। सोने के भगवान की मूर्ति बनाकर षोडशोपचार विधि से भगवान विष्णु का पूजन करें, फिर शय्यादान करें। सफ़ेद वस्त्र, तकिया, दुपट्टा, खड़ाऊ, छत्र, दीप, शीशा, कंघी, अंजन, चलाका, कैंची, मोली, सिंदूर, कुमकुम, लौंग, इलायची, गुरोचन, कस्तूरी, बिंदी, सुगंधित पान, बीड़ा, माला, मिष्टान, अंगूठी, नथ और अन्य जो भी प्रिय वस्तु भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की हैं वह भी रखें। स्वादिष्ट भोजन बनावें, यह सब शय्यादान के अंग हैं। इन सब चीज़ों के सहित शय्यादान भगवान राधा दामोदर के नाम से करें।
क्योंकि कार्तिक मास में भगवान का राधा दामोदर ही श्रेष्ठ होता है। स्त्री युक्त ब्राह्मण को वस्त्र आभूषण से पूजन करे, कंचू की धोती जूतों का जोड़ा ब्राह्मण को देवे, सोने चांदी तांबे या पीतल के यथाशक्ति पात्र देवे। फिर भीष्म पंचक व्रत की समाप्ति के लिए निमित्त चांदी के दीपक में सोने की बत्ती लगा कर के दान करें। साथ ही यह प्रार्थना करें, जैसे भगवान लक्ष्मी नारायण की शैया सूनी नहीं रहती, वैसे ही मेरी शैया भी सूनी न रहे। फिर तिल और खीर से हवन करें। विष्णु की प्रसन्नता के लिए देवताओं का और शांति के लिए कात्यायनी देवी का हवन करें। दक्षिणा देकर ब्राह्मण को प्रणाम करें। फिर देवता तुलसी और गाय का पूजन करें। व्रत के उपदेश देने वाले गुरु की स्त्री सहित पूजा स्तुति करें और बोले कि इस व्रत के करने से मेरे सात जन्मों के पापों का नाश हो, संतति स्थिर रहे, मनोरथ सफल हो, देह के अंत में विष्णुलोक की प्राप्ति हो। पूर्णमासी के दिन यथाशक्ति एक या तीस ब्राह्मणों को भोजन करावें। यदि सामर्थ्य नहीं है तो एक जोड़ा जोड़ी ब्राह्मण को भोजन करा कर के दक्षिणा देवें। अगर सामर्थ्य है तो दूध देने वाली गाय बछड़ा सहित दान में देवें। उसके बाद गुरु का पूजन करें। शाक मूल फल का दान करें। द्वारपाल कौवे बिल्ली चूहा कुत्ता चांडाल इनको अन्न देवें। फिर हाथ जोड़कर भगवान विष्णु से प्रार्थना करें कि हे ईश्वर, मेरी संपूर्ण कामनाएं पूर्ण कीजिए, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। इस प्रकार प्रार्थना करके भगवान लक्ष्मीपति को अर्घ्य दें और कहें कि हे देवेश, लक्ष्मी सहित मेरे अर्घ्य को स्वीकार करें। जिनके स्मरण मात्र से तप यज्ञ क्रिया थोड़ी भी संपूर्ण हो जाती है, उन अच्युत भगवान को मैं नमस्कार करता हूँ। भक्त जन भगवान की प्रसन्नता के लिए अपने घरों में दीपमाला करें। ब्राह्मणों को खीर आदि का भोजन कराकर यथाशक्ति सामर्थ्य अनुसार दक्षिणा देवें और पांव छूकर उनसे आशीर्वाद लेवें। फिर मित्रों बंधु बांधवों सहित सम भोजन करें। नारद मुनि राजा पृथु से बोले कि हे राजन, जो कोई मनुष्य कार्तिक मास के स्नान व्रत के बाद इस विधि से व्रत का उद्यापन करते हैं, वे इस संसार के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद विष्णुलोक को पाते हैं। इसमें कोई संदेह नहीं है। प्रत्येक व्रत यज्ञ तप दान का जो फल मिलता है, कार्तिक महीने में इसका कोटि गुना फल मिलता है। कार्तिक के व्रत करने वाला धन्य है, सदा पूजनीय है, उसका जीवन सफल है। इस तरह जो कोई कार्तिक के व्रत को कहता, सुनता, देखता है, उसको भी व्रत के चौथे भाग का फल मिल जाता है।
सूत जी कहते हैं कि इतनी कथा सत्यभामा को सुनाकर भगवान श्री कृष्ण चंद्र संध्या उपासना करने के लिए महल में चले गए। यह कार्तिक मास का व्रत भगवान विष्णु को अधिक प्रिय है तथा भक्ति को प्रदान करने वाला है। रात्रि जागरण, प्रातःकाल का स्नान, तुलसी वट सिंचन, उद्यापन, दीप दान, यह पांच कर्म भगवान विष्णु को कार्तिक मास में अधिक प्रिय है, इसलिए इनका पालन अवश्य करना चाहिए। अट्ठासी हजार ऋषि मुनियों ने सूत जी से पूछा कि हे मुनिवर, भगवान विष्णु का प्रिय, अधिक फल देने वाला, शरीर के रोम रोम को प्रसन्न करने वाला जो कार्तिक महात्म्य में आपने हमें सुनाया है, मोक्ष की चाहना करने वाले या भोग के इच्छुक मनुष्य को यह व्रत अवश्य करना चाहिए। किंतु हम एक बात आपसे पूछना चाहते हैं कि यदि कार्तिक मास का व्रत करने वाला किसी संकट में फंस जाए या जंगल में हो या रोगग्रस्त हो तो फिर यह कार्तिक व्रत को वह किस प्रकार पूरा करे, क्योंकि यह विष्णु जी का अति प्रिय भुक्ति मुक्ति प्रदान करने वाला मास किसी भी तरह से मनुष्य को छोड़ना नहीं चाहिए। तब सूत जी ऋषि मुनियों से बोले कि हे ऋषि मुनियों, यदि कार्तिक व्रती किसी संकट में फंस जाए तो उसे शंकर भगवान और विष्णु भगवान के मंदिर में बैठकर इस मास को पूरा करना चाहिए। अगर घने जंगल में हो तो पीपल के पेड़ के नीचे अथवा तुलसी के वन में जाकर रात्रि जागरण करें। भगवान विष्णु जी की मूर्ति के सम्मुख बैठकर विष्णु जी का कीर्तन करें, भजन आदि करें। ऐसा करने से हजार गौओं के दान के बराबर का फल मिलता है। जो मनुष्य विष्णु जी के कीर्तन में बाजा बजाता है, नृत्य करता है, उसे वाजपेयी यज्ञ के बराबर का फल मिलता है। जो मनुष्य विष्णु भगवान के मंदिर में कीर्तन में बाजा बजाता है, उसे वाजपेयी यज्ञ के बराबर का फल प्राप्त होता है। और हरि कीर्तन में नृत्य करने वाले प्राणी को समस्त तीर्थों में जाकर स्नान करने का जो फल मिलता है, वही फल उसे मिल जाता है। किसी संकट के समय या रोगी हो जाने पर यदि जल न मिल सके तो केवल भगवान विष्णु के नाम मात्र से ही मार्जन कर ले। यदि उद्यापन न कर सके तो व्रत की पूर्ति के लिए केवल ब्राह्मण को भोजन करा दे। ब्राह्मणों के प्रसन्न होने से ही विष्णु भगवान प्रसन्न हो जाते हैं। यदि कोई दीप दान न कर पाए तो दूसरों के दीप की वायु से भली भांति रक्षा करे तो भी उसे पूरा फल प्राप्त होता है। यदि तुलसी का पौधा पास न हो तो वैष्णव ब्राह्मण की ही पूजा कर ले, क्योंकि भगवान सदा अपने भक्तों के पास रहते हैं। इन सबके न होने पर व्रती ब्राह्मण गाय, पीपल, what वृक्ष की कार्तिक मास में सेवा करे तो भी उसे कार्तिक मास का संपूर्ण फल प्राप्त होगा।
शौनकादि अट्ठासी हजार ऋषि मुनियों ने सूत जी से कहा कि आपने गाय, ब्राह्मण के सदृश पीपल और वट वृक्ष को बतलाया। इन सभी वृक्षों में पीपल का वृक्ष और वट वृक्ष आपने श्रेष्ठ क्यों कहा है? कृपा करके आप हमें इसकी सच्चाई बताएं। तब सूत जी ऋषि मुनियों से बोले कि हे ऋषि मुनियों, पीपल का पेड़ साक्षात विष्णु भगवान है और वट वृक्ष साक्षात शंकर भगवान है और पलाश का पेड़ साक्षात ब्रह्मा जी हैं। इन वृक्षों की पूजा, सेवा, दर्शन मात्र से सब पापों का नाश हो जाता है। ऋषियों ने कहा कि हे प्रभु, हम लोगों को इसमें संदेह है कि ब्रह्मा, विष्णु, शंकर वृक्ष रूप के क्यों हो गए। आप कृपा करके हमें इसका पूरा महात्म्य सुनाइए। तब सूत जी ऋषि मुनियों से बोले कि हे ऋषि मुनियों, प्राचीन काल में भगवान शंकर और माता पार्वती जी विहार कर रहे थे। उस समय उनके विहार में विघ्न डालने के विचार से ब्राह्मण का रूप धारण करके अग्निदेव वहां पहुंच गए। विहार के आनंद का नाश हो जाने के कारण माता पार्वती क्रोध में भरकर समस्त देवताओं को शाप दे दिया। माता पार्वती ने देवताओं से कहा कि हे देवताओं, विषय सुख को तो कीट पतंगे भी जानते हैं, उसमें आप लोगों ने देवता होकर विघ्न डाला है, इसलिए मैं आपको वृक्ष होने का शाप देती हूँ। सूत जी कहते हैं कि इस प्रकार क्रोधित पार्वती जी के शाप से सभी देवता वृक्ष हो गए। इसी कारण भगवान विष्णु और शंकर जी दोनों पीपल और वट हो गए और ब्रह्मा जी पलाश का पेड़ हो गए। इसी कारण भगवान विष्णु का शनिदेव के साथ योग होने के कारण केवल शनिवार को ही पीपल का स्पर्श करते हैं, अन्य दिन नहीं करते। तब अट्ठासी हजार ऋषि मुनियों ने सूत जी से कहा कि हे सूत जी, पीपल का पेड़ शनिवार को छोड़कर सप्ताह के बाकी दिनों में क्यों नहीं पूजा जाता, इसका क्या कारण है? सूत जी ने कहा कि हे ऋषि मुनियों, समुद्र का मंथन करने से जो रत्न देवताओं को मिले, उनमें से देवताओं ने लक्ष्मी और कौस्तुभमणि भगवान विष्णु को दे दी। विष्णु भगवान जब श्री लक्ष्मी जी से विवाह करने के लिए तैयार हुए तो लक्ष्मी जी ने विष्णु भगवान से कहा कि हे प्रभु, मेरी एक बड़ी बहन है जिसका नाम अलक्ष्मी है, वह अभी तक भी कुंवारी है। जब तक मेरी बड़ी बहन का ब्याह नहीं हो जाता आप मुझ छोटी से विवाह नहीं कर सकते, इसलिए आप पहले मेरी बड़ी बहन का ब्याह करा दीजिए, बाद में आप मुझसे विवाह कीजिए, क्योंकि जब तक घर में बड़ी बहन कुंवारी हो छोटी बहन को ब्याह नहीं करना चाहिए। सूत जी बोले कि लक्ष्मी जी के ऐसे वचन सुनकर भगवान विष्णु ने लक्ष्मी जी की बड़ी बहन का ब्याह उद्दालक ऋषि के साथ कर दिया।
वह अलक्ष्मी बड़ी ही कुरूप थी, बड़ा मुख था, चमकते हुए दांत, वृद्धा के समान शरीर, बड़े बड़े नेत्र, रूखे बाल थे। महर्षि उद्दालक भगवान विष्णु के आग्रह को टाल नहीं पाए। विवाह करने के बाद उद्दालक मुनि अलक्ष्मी को लेकर अपने आश्रम में आ गए। उस आश्रम में वेद मंत्रों की ध्वनि गूंज रही थी। आश्रम में यज्ञ हवन हो रहे थे। यज्ञ हवन के पवित्र धुओं से आश्रम सुगंधित हो रहा था। सभी महात्मा साधु संत पूजा पाठ में लगे हुए थे। उस मनोहर आश्रम को देखकर अलक्ष्मी दुखी हो गई। अलक्ष्मी ने महर्षि उद्दालक से कहा कि इस आश्रम में वेद ध्वनि गूंज रही है, जगह जगह यज्ञ हवन पूजा पाठ हो रहे हैं, अतः यह स्थान मेरे रहने योग्य नहीं है, इसलिए तुम मुझे किसी दूसरी जगह ले चलो। अलक्ष्मी की बात सुनकर उद्दालक मुनि ने कहा कि तुम यहाँ क्यों नहीं रह सकती और तुम्हारे रहने योग्य दूसरी जगह कौन सी है, वह तुम मुझे बताओ। अलक्ष्मी ने अपने पति उद्दालक मुनि से कहा कि जहाँ पर वेद की ध्वनि होती है, अतिथियों का सत्कार होता है, यज्ञ हवन होते हैं, पूजा पाठ होते हैं, उस स्थान पर मैं नहीं रह सकती। जहाँ पर पति पत्नी आपस में प्यार करते हैं, पितरों के निमित्त यज्ञ हवन और तर्पण होते हैं, देवताओं का पूजन होता है, वहाँ पर भी मैं नहीं रह सकती। जहाँ पर दिन रात पति पत्नी में झगड़े होते हैं, अतिथियों का आदर सत्कार नहीं होता, जहाँ पर पूज्य वृद्धों का अनादर होता है, जहाँ दुराचारी चोर पर स्त्रीगामी प्राणी रहते हैं, जहाँ गायों का वध होता है, मद्यपान ब्रह्महत्या आदि पाप होते हैं, मैं वहाँ पर प्रसन्नतापूर्वक निवास करती हूँ। सूत जी आगे बोले कि हे ऋषि मुनियों, अलक्ष्मी के ऐसे वचन सुनकर उद्दालक मुनि दुखी हो गए। एक बार तो वह उसकी बात को सुनकर चुप हो गए और थोड़ी देर के बाद उन्होंने अलक्ष्मी से कहा कि तुम मेरे साथ एक स्थान पर चलो, और उसे ले जाकर एक पीपल के पेड़ के नीचे बिठा दिया और कहा कि जब तक मैं तुम्हारे लिए ऐसा स्थान ढूंढ कर न लाऊं तब तक तुम इसी पीपल के पेड़ के नीचे चुपचाप बैठी रहो। सूत जी ने कहा कि महर्षि उद्दालक अलक्ष्मी को उस पीपल के पेड़ के नीचे बिठाकर उसके लिए उसके योग्य जगह ढूँढने के लिए चले गए। लेकिन जब वह बहुत समय तक प्रतीक्षा करने पर भी उद्दालक मुनि वापस नहीं लौटे तो अलक्ष्मी जोर जोर से रोने लगी। लक्ष्मी जी ने बैकुंठ में अपनी बहन अलक्ष्मी का रोना सुना तो वह व्याकुल हो गई और दुखी होकर उन्होंने भगवान विष्णु से कहा कि हे प्रभु, मेरी बड़ी बहन अलक्ष्मी पति के त्याग देने से अत्यंत दुखी हो गई है।
हे नाथ, यदि मैं आपकी प्रिय पत्नी हूँ तो आप उसे आश्वासन देने के लिए उसके पास चलिए। लक्ष्मी जी की प्रार्थना सुनकर कृपा सिंधु भगवान विष्णु लक्ष्मी जी को साथ लेकर पीपल के पेड़ के पास गए, जहां अलक्ष्मी बैठी रो रही थी। विष्णु जी ने उसको आश्वासन देते हुए कहा कि हे अलक्ष्मी, इसी पीपल की जड़ में तुम सदा के लिए निवास करो, क्योंकि मेरे ही अंश से इसकी उत्पत्ति हुई है और इसमें मेरा निवास रहता है। प्रति वर्ष गृहस्थ लोग तुम्हारा पूजन करेंगे और उन्हीं के घर में तुम्हारी छोटी बहन भी निवास करेगी। स्त्रियां विविध प्रकार के उपहारों से तुम्हारा पूजन करेगी। मनुष्यों को चाहिए कि वह धूप, दीप, नैवेद्य, गंध आदि से पीपल के पेड़ की शनिवार के दिन पूजा करे। जब भी शनिवार के दिन स्त्रियां तुम्हें पूजन करेंगी तभी लक्ष्मी जी उनके घर में निवास करेगी। उनके घर में स्थायी लक्ष्मी का वास होगा। जो कार्तिक शुक्ल पूर्णमासी को पीपल का पूजन करेंगे उसके यहाँ स्थायी लक्ष्मी का वास होगा। जो शनिवार को तुम्हारा पूजन करेंगे, सूत लपेटेंगे, नैवेद्य चढ़ाएंगे, उसकी सब मन वांछित इच्छाओं को मैं पूरी कर दूंगा। परंतु रविवार के दिन जो पीपल का स्पर्श करेगा वह दरिद्र हो जाएगा। ऐसा कहकर भगवान विष्णु माता लक्ष्मी के साथ अंतर्ध्यान हो गए। हे ऋषियों, पीपल के मूल में ब्रह्मा, मध्य में विष्णु और शाखा में शिव का वास है। ऐसे पीपल वृक्ष को मेरा नमस्कार हो। सूत जी कहते हैं कि जो कोई भी इस कथा को पढ़ेगा, सुनेगा, सुनाएगा, उसको प्रयाग और बद्री का आश्रम जाने, स्नान करने जितना फल प्राप्त हो जाएगा। जो कोई भी इस कथा को चित्त से सुनेगा वह इस संसार के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद वैकुंठ को प्राप्त होगा। आइए अब हम कार्तिक मास के स्नान की एक पौराणिक और सच्ची कथा सुनते हैं। एक बार एक छोटा सा गांव था। उस गांव में एक ब्राह्मण दंपति अपनी बेटी के साथ रहते थे। ब्राह्मण वेद शास्त्र का ज्ञाता था। वह अपने यजमानों के यहाँ कथा कहानियाँ कार्तिक, माघ मास, पुरुषोत्तम मास के महात्म्य में सुनाता। बदले में यजमान उसे आटा, दाल, तेल, घी देते, जिससे उसका गुजर बसर होता था। इस तरह समय बीत रहा था। धीरे धीरे लड़की बड़ी होने लगी। अब ब्राह्मणी को अपनी लड़की के विवाह की चिंता सताने लगी। ब्राह्मणी रोज अपने पति को ताने देती कि आप कोई दूसरा काम क्यों नहीं करते, हमारी बेटी बड़ी हो रही है, उसके विवाह के लिए हम कोई धन जमा नहीं कर पाए हैं, हम कैसे अपनी बेटी का विवाह करेंगे।
यजमानों से जो आटा, दाल, तेल, घी मिलता है उससे हमारा पेट तो भर जाता है, लेकिन हम कोई धन जमा नहीं कर पाए। इस तरह ब्राह्मणी रोज अपने पति को ताने देने लगी। तब एक बार की बात है, कार्तिक का महीना चल रहा था। ब्राह्मण अपने पोथी पाने लेकर घर से निकल गया। पूरे गांव में वह सबसे पूछता रहा कि कोई कार्तिक का महात्म्य सुन लो, लेकिन पूरे गांव भर में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिला जो कार्तिक के महात्म्य को सुनता। ब्राह्मण दुखी होकर एक जंगल में पेड़ के नीचे जाकर के बैठ गया और वहां पीपल के पेड़ के नीचे जोर जोर से कार्तिक मास के महात्म्य को सुनाने लगा। ब्राह्मण को पूरा विश्वास था कि कार्तिक मास का महात्म्य संपूर्ण होते होते कोई न कोई राहगीर या भक्त आएगा जो उसको मन वांछित धन देगा। ब्राह्मण घर से भूखा प्यासा निकला था। सुबह से दोपहर, दोपहर से शाम हो गई, लेकिन कोई भी उधर से नहीं गुजरा। ब्राह्मण ने पूरा कार्तिक मास का महात्म्य सुना दिया, परंतु वहां कोई नहीं आया। ब्राह्मण दुखी हो गया। रह रह कर उसे अपनी ब्राह्मणी का ध्यान आने लगा। वह सोचने लगा कि आज मैं बिना धन के घर जाऊंगा तो ब्राह्मणी मुझे जली कटी सुनाएगी। ब्राह्मण की आंखों से आंसू उमड़ पड़े। उसका रोना देखकर विष्णु भगवान का हृदय पिघल गया। तभी वहां विष्णु भगवान अपने साक्षात रूप में प्रकट हुए और ब्राह्मण से बोले कि हे ब्राह्मण देव, मैंने तेरे कार्तिक मास के महात्म्य को सुना। मैं तेरी भक्ति और पूजा से अति प्रसन्न हुआ। तू मांग, तुझे क्या चाहिए? ब्राह्मण विष्णु भगवान के चरणों में गिर पड़ा और बोला कि हे ईश्वर, मुझे सिर्फ इतना धन दीजिए कि मैं अपनी बेटी का विवाह कर सकूं। तब विष्णु भगवान की कृपा से वहां एक कामधेनु गाय उपस्थित हो गई। भगवान विष्णु ने उस ब्राह्मण से कहा, हे ब्राह्मण, इस गाय को तू अपने घर ले जा। यह रोज तुझे दूध देगी और साथ ही गोबर में एक स्वर्ण की मुद्रा भी देगी। तब ब्राह्मण ने विष्णु भगवान को प्रणाम किया। विष्णु भगवान ने ब्राह्मण को आशीर्वाद दिया और विष्णु भगवान अंतर्ध्यान हो गए। ब्राह्मण गाय लेकर घर आया। ब्राह्मण का परिवार गाय की सेवा करने लगा। कुछ ही दिनों में ब्राह्मण उस गांव के अमीर लोगों की श्रेणी में गिना जाने लगा। धूमधाम से ब्राह्मण पति पत्नी ने अपनी बेटी का विवाह कर दिया और उसे दहेज में खूब सारा धन दिया। गाय सोना देती है, यह बात ब्राह्मण दंपति अधिक दिनों तक छुपा नहीं पाए। गांव के कुछ जलने भुलने वाले लोगों ने यह खबर राजा के पास पहुंचा दी। तब राजा ने अपने सिपाहियों को भेजकर ब्राह्मण की गाय को अपने महल में बुलवा लिया। ब्राह्मण दंपति राजा के सिपाहियों के आगे कुछ नहीं कर सके। ब्राह्मण दंपति ने कोई विरोध नहीं किया।
राजा के सिपाही गाय लेकर महल में आ गए। ब्राह्मण दंपति फिर से दुखी हो गए। जैसे ही गाय ब्राह्मण के घर से राजा के महल में गई तो गाय ने दूध और गोबर में स्वर्ण की मुद्रा देना बंद कर दिया। राजा ने यह जब देखा तो बड़ा आश्चर्य हुआ। उसी रात्रि को विष्णु भगवान ने राजा को स्वप्न में दर्शन देकर कहा कि हे राजन, वह गाय जो तुमने ब्राह्मण के यहाँ से मंगवाई है उसे वापस उसे दे दो और साथ ही उसे धन भी दो। यह गाय मैंने उसे कार्तिक स्नान के व्रत के फल से दिया है। हे राजन, यह गाय मैंने उस ब्राह्मण को कार्तिक मास का महात्म्य सुनाने के फल स्वरूप दिया है, इसलिए तुम यह गाय उसे वापस दे दो। दूसरे दिन राजा जब सोकर उठा तो उसने अपने स्वप्न वाली बात अपने दरबारियों, मंत्रियों और पत्नी को बताई। तब एक बुजुर्ग मंत्री ने राजा से कहा कि हे महाराज, यह गाय हमें वापस ब्राह्मण को लौटा देनी चाहिए। उसे यह कार्तिक स्नान व्रत और महात्म्य सुनाने के सत से मिला है। राजा ने उसी समय उस ब्राह्मण की गाय और खूब सारा धन उस ब्राह्मण को दे दिया और साथ ही राजा ने पूरी नगरी में यह ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी को कार्तिक मास में स्नान व्रत करना चाहिए और कार्तिक मास के महात्म्य को सुनना चाहिए। उसके बाद राजा ने भी जब कार्तिक का महीना आया तो अपनी रानी के साथ पूरे विधि विधान से कार्तिक स्नान और व्रत किया और उसी ब्राह्मण से कार्तिक मास के महात्म्य को सुना, जिससे वे सभी इस संसार के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद वैकुंठ को प्राप्त हुए। इस तरह आज मैंने आपको कार्तिक मास के स्नान की एक पौराणिक कथा सुनाई। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। इस तरह आज मैंने आपको कार्तिक मास का 33वाँ अध्याय सुनाया, जिसमें हमने कार्तिक मास के व्रत के उद्यापन विधि सुनी, कार्तिक मास का 33वाँ अध्याय सुनाया और साथ ही कार्तिक मास के स्नान की एक पौराणिक कथा भी सुनी। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।